हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग सेहतमंद और बहुत अच्छे होंगे। वेल दोस्तों, गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं। गर्मियों में पसीने के साथ साथ हमें स्पॉट्स और झाइयों की भी समस्या होने लगती है। अगर सन एक्सपोजर की वजह से आपके चेहरे पे काले दाग धब्बे दिखने स्टार्ट हो गए हैं तो उसका सही समय पर इलाज करें, उसको बढ़ने ना दें। तो नींबू से आप किस तरीके से उसे क्योर कर सकते हैं? नींबू एक ऐसा फल है, एक ऐसा वेजिटेबल भी है जो कि आपकी स्किन की रंगत को भी निखारता है और दाग धब्बों को भी दूर करता है। इसके लिए आपको यहाँ पे आधा लेमन जूस लेना है, यानी कि हाफ लेमन जूस आपको इसमें ऐड करना है। अगर आपकी स्किन में झाइयाँ तेज़ी से बढ़ने लगी हैं तो भी आप नींबू का इस्तेमाल करके इससे छुटकारा पा सकते हैं। नींबू में vitamin C, bleaching properties, citrus fruit होता है जो कि एक खट्टा और कटाक्षलीय होता है, जो कि आपकी स्किन के जो भी मैल है, पॉल्यूशन है, गंदगी है जो जम जाती है स्किन पे, उसको तेज़ी से ये दूर करता है। स्किन की रंगत को भी निखारने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो आधा लेमन का नींबू का रस आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है। इसके बाद आपको इसमें एक चम्मच के करीब ऐड करना है रोज़ वाटर, गुलाब जल। गुलाब जल की फ्रेगनेंस काफ़ी अच्छी होती है जो कि स्किन में एक फ्रेशनेस हमेशा बनाए रखती है। इसके अलावा ये आपकी स्किन को क्लींस करती है, डिटॉक्सीफाई करती है। जो भी इम्प्योरिटीज़ आपकी स्किन में गंदगी जम जाती है, पसीने जो बार-बार होते हैं, उसकी समस्या को भी ये दूर करती है। इसके साथ साथ आपको यहाँ पे ऐड करना है आधा चम्मच पोटैटो पाउडर, यानी कि आलू का पाउडर। अगर आपके पास आलू का पाउडर नहीं है तो आप दो चम्मच आलू का रस इसमें ऐड करें। आलू में vitamin C, iron, calcium, magnesium, zinc, niacin, protein भरपूर पाए जाते हैं। आलू एक ऐसा इंग्रेडिएंट है, एक ऐसा वेजिटेबल है जो कि सभी घरों में अवेलेबल रहता है। इसके बिना घर की कोई भी सब्जी तैयार नहीं होती है। तो आलू का इस्तेमाल बखूबी करें। आलू आपकी स्किन की रंगत को निखारने के काम आता है। आलू आपके स्किन के पोर्स को यहाँ पे क्लीन करता है। आलू एक अच्छा Pigmentation बूस्टर है जो कि आपके स्किन के मेलाज्मा को बढ़ने नहीं देता, उसे स्टॉप करता है। और ये आपके स्किन की जो भी त्वचा की झाइयाँ हैं, चाहे वो काली हो, भूरी हो या कैसी भी गहरी झाइयाँ हो, उसको दूर करने के लिए रामबाण इलाज करता है आलू। आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद अपने चेहरे पे इसे लगाएं। चेहरे पे लगाने से पहले अपने चेहरे को अच्छे से वॉश करें एंड इसके बाद इसे लगाएं ब्रश या कॉटन की हेल्प से। ड्राई होने दें और ड्राई होने के बाद गुनगुने पानी से अपने चेहरे को वॉश कर लें। ऐसा आपको दो बार करना है, सुबह नहाने जाने के पहले और रात में सोने जाने के पहले। आप देखेंगे कुछ ही हफ्तों में आपकी जो स्पॉट्स हैं वो हल्के हो रहे हैं और आपकी झाइयाँ धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाएंगी। तो दोस्तों, आज की रेमेडी पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए फिर से मिलते हैं एक अनदर न्यू रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।